हैलो फ्रेट्स, वेलकॉम तो मैं इस्टडी फीट और फिजिकल एजुकेशन चैनल, दोस्तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ खेल प्रबंधन और साथ सिछा में पाथक्रब, क्यानी केरिकुलम इन स्पोर्स मेनेजमेंट, एन आई सिटी एन फिजिकल एजुकेशन, दोस्तों जैसा कि मेरे चैनल पे इस सिछलेबस के एकवाडिंग फिजिकल एजुकेशन के सभी कमपुटिक इक जाउन का प्रिपरेशन कराया जा रहा है, और सभी टापिक पर फियोरी वीडियो अपलोड किये जा चुके हैं. syllabus के according एक-एक topic का वीडियो बनाया जा चुका है चाहे anatomy physiology हो चाहे sports medicine हो चाहे खेल हो चाहे any topic and previous year के mcqs question hundred से जादा वीडियो बनाया गया है और hundred से जादा वीडियो आपके chapter wise mcqs पर practice भी कराया गया है यदि आप dress तयारी करना चाहते हैं तो मेरे चैनल से जुड़ जाएए और daily basis पर practice भी कीजिया authentic book जो अब लिये हैं उसका भी practice करते रहिए तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्णों की तरफ question है कि जब कुछ बेक्टियों का श्रमू एक साथ किसी सारोजनिक कारे के उद्देश से जुड़ते हैं तो उसे क्या कहते हैं तो उसको शंगठन बोलते हैं नेक्ष्ट है प्रबंधन के प्रसास्किय सिधान्त को बिख्सित किसी ने किया था तो प्रबंधन के प्रसास्किय सिधान्त को बिख्सित किया था हेनरी फियाल ने नेक्ष्ट है खेल प्रबंधन है तो यह एक कला और एक बिग्यान दोनों है नेक्ष्ट है अभ्यास क्यों जरूरी है तो बिदमान कच्छा की तैयारी करने के लिए दोस्तों अभ्यास की विना तो कुछ भी संभो नहीं है अभ्यास के द्वारा तो सब कुछ संभो है जैसे कि कहा भी किया है प्रैक्टिस में ए मैन परफेक्ट यानि कि अभ्यास ही इंसान को परफेक्ट बना सकता है नेश्ठ है कौन सी अध्यापन पधती स्थाररिक सिझ्छा में सरुसिष्ट माना जाता है तो वोता है प्रदर्शन पधती नेश्ठ है भारत में सरुप्रथम कि समाचार पत्रद्वाया खेल समाचारों को प्रकासित किया गया था तो ओ है दो हिंदू नेश्ठ है बजट क्या है तो दोस्तो बजट है आय ब्याय का अनुमानित विवरण यानि बजट का मतलब ही होता है कि आपके पास कितना आय आ रहा है और उसका आप कैसे मैनेज करेंगे अपने सभी चाहे प्रबंधन में हो चाहे किसी प्रसासन में हो चाहे घर में हो तो कैसे आप उसको मैनेज करेंगे जितना आय आ रहा है मालेज़े आपके पास बहुत कम आय रहा है, लेकिन आपको उसी में अपने सभी खर्चों को मैनेज करना है, तो कैसे आपको आय जो आ रहा है और ब्याय कितना करना है, उसका अनुमान लगा करके उसमें संतुलग बनाना ही एक बजट होता है. नेश्ट है खेल उपकरर क्राय करतिस्ट में किन बातों का विसेश महत्व है तो सबसे पहले उसके गुरुवत्ता है देखेंगे आपके बास बजट कितना है और क्या उचित है क्या और उचित है उसको देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे बजट क्या है आपके पास उस बजट में अच्छे गुरुगतावाला मिल जा रहा है कि नहीं ठीक है करना ही हर चीज में सुधार करने में मदद करता है नेश्ट है बिसे पाठ के अंत में सिच्छक को या सुनिश्चित करना चाहिए कि छात्र कारिस्थली को इसमें से किस इस्थिती में छोड़े तो हमेशा सकरात्मक सोज के साथ पाठ के अंत में सिच्छक को छात्र को नेश्ट है इनमें से क्या सारणिक सिच्छा की सुईधाओं की इस्तर की आवसकता का निधारण करता है तो सारणिक सिच्छा की सुईधाओं की इस्तर की आवसकता का निधारण करता है दोस्तों तो होता है कारेक्रम की आव सकता यानि कि कारेक्रम की आव सकता जैसा आपका रहेगा उसी के एकॉर्डिंग आप कारे करेंगे नेश्टर समानित्या पार्ठक्रम कुछ समझा जाता है तो पार्ठक्रम क्या होता है वहां किसी भी संस्था द्वारा निधारित पाठिक्रम होता है नेश्ट समाने पाठियोजना की तुलना में विसेश पाठियोजना होता है तो दोस्तों वहां लगू योम विसेश केंदित होता है समाने पाठियोजना समाने पार्ठी यूजन्या आपका समाने चीजे पर होता है लेकिन जो विसेस पार्ठी यूजन्या होता है विसेस केडित होता है किसे चीज से रिलेटेड है और लगू भी होता है नेश्ट है सैच्छी की बियावस्था की अनुसार एक अच्छे समय सारड़ी में होता है तो एक अच्छे समय सारड़ी में होता है सिच्छक का नियम बध और नियमित कारे बाधता यदि समय बधता नहीं होती समय सारड़ी नहीं होता तो ना समय पे कोई जाता ना समय से आता ना समय पे कोई कारे करता तो एक समय साड़ी होने से किसी भी चीज dejar से चचक हो जाया कोई भी चीज भी उसको नियम बध और नियमीतलिप से कारे की बादेता हो जाती है लेश्ट है किसी एक लच्छ पर विभिन ब्यक्तियों की कोशिस के समंध्यस्य को प्रयास को क्या कहते है तो यहाँ भी इंपोर्डेंट कोश्चन है या इसको प्रमंधन कहते है यानि किसी एक लच्छ पर विभीन ब्यक्तियों की कोशिस के सामध्यस्टे के प्रयाज को प्रबंधन कहा जाता है मेनेजमेंट कहा जाता है मेश्ट है इनमें से इनमें किसी भी प्रबंधन का मुख्य बिंदू कहते हैं तो किसी भी प्रबंधन यानि मेनेजमेंट का मुख्य बिंदू होता है सभी के आपसी सहयोग यवन विश्वास यह मुख्य पॉइंट है next है कि time table क्या सुचित करता है तो दोस्तो time table क्या सुचित करता है जो time table होता है वह केवल teacher पर काम का बोज and school की कारे संचालन अवधी बिसिष्ट समय पर class या teacher का अस्थान तो यहाँ पर आपका बिसिष्ट समय पर class या teacher का अस्थान आपका सही होना चाहिए दोस्तों यहाँ पर उपरोक्त सभी सही हो जाएगा क्या सही हो जाएगा उपरोक्त सभी लेकिन यहाँ पर आपसा नंबर A जो है time table क्या सुचित करता है केवल teacher पर काम का बोज A तो आपका नहीं A आपसा नंबर A यहाँ पर नहीं हो सकता तो यहाँ पे आपसा नंबर C ही होगा कि बिसेश च्राइब पर क्लास या तीजर का अस्थान नेश्ट है निन में से कौन सा घटक टाइम टेबल पर प्रभाव डालता है तो विद्यार्थी की संख्या कितना है उपकरण की उपलवदिता कितनी है नेश्ट है निन में से किसने सबसे पहले स्कूलों में आधुनिक सारीच सिछण सुरुवात करने की पहल की तो वो है नेशनल फिटनेश क्राप्स जिसकी इस्थापना 1965 में हुआ था यान FC नेशनल फिटनेश क्राप्स तो दोस्तो आपके प्रवन्दन यों केरिकूलम यानि पार्टिक्रम्स रिलेटेट एबीस कोश्चन थे आई हो कि आपको समझ में आया होगा तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरू बताईए सभी डाउट मुझे कमेंट में बताइए मैं डाउट क्लियर करने की पुरी कोशिश करूंगी जएदे सज़धे वीडियो को सेयर भी कीजिए फॉर्ट वाप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी बिल आइकन को प्रेश कर लिजी जिसे न्यू वीडियो को आपडेट आप तक पहुचता रहेगा तो मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हुआ